बहुत ज़्यादा लोगों का सवाल है कि python को अगर यूज़ करना हो माइक्रोसॉफ्ट excel के अंदर तो कौन सी Addin हमें यूज़ करनी चाहिए। ये वीडियो आपके लिए, इसे सेव भी कर लें और कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे बताइएगा भी कि आपको ये Addin कैसी लगी। माइक्रोसॉफ्ट excel के अंदर जाने के बाद Addin में जाके आपने सिर्फ python टाइप करना है। python टाइप करने के बाद आपके पास मल्टीपल किस्म की जो यहाँ पे Addins आ जाएंगी। इसमें जो इस वक्त की बेस्ट है, जो मुझे लगता है इस वक्त कमाल की चल रही है, that is anaconda tool box. और इसके अलावा आपके पास यहाँ पे और भी काफ़ी ज़्यादा Addins मौजूद हैं। अगर आप गौर करें, ऊपर से नीचे यहाँ से स्क्रॉल करेंगे, you will find a lot of Addins. और अगर मैं एनाकोंडा टूल बॉक्स के ऊपर क्लिक करूँ तो इवन Addin करने से पहले भी मुझे यहाँ पे इसकी डिस्क्रिप्शन और डिफरेंट किस्म की इन्फॉर्मेशन यहाँ पे नजर आ जाएगी। It can actually read and make changes to your document and can send data over the internet. ये इसकी फ्रीक्वेंट पॉलिसीज़ वगैरह हैं। अगर आप डिस्क्रिप्शन में और रीड करेंगे you will understand कि ये python को किस तरीके से आप यूटिलाइज कर सकते हैं। ठीक है, अब इसके साथ ही अगर मैं यहाँ पे python लिखूँ दोबारा से, एनाकोंडा टूल बॉक्स को मैं ऐड करूँ, मैंने ऐड कर लिया anaconda tool box, it will come like this and here you can see कि मैं यहाँ पे पाई स्क्रिप्ट को यहाँ पे इनेबल करूँगा। But to do that I need to actually log in into my account, और मुझे यहाँ पे ये रिक्वेस्ट जो है एक्सेप्ट करनी, करनी पड़ेगी कि मैं पाई स्क्रिप्ट यानी कि python के स्क्रिप्ट को यहाँ पे यूज़ करना चाहता हूँ। और अगर मैं इस परमिशन को, अ, एक्सेप्ट करता हूँ, इसका मतलब है जितना भी मेरा ऐप का डेटा है वो प्रॉपर इनके साथ जो है वो एक्सचेंज होगा एनाकोंडा कोड के साथ। और यहाँ पे पाई स्क्रिप्ट जो है जिन्होंने बनाई हुई है इसको मैं एक्टिवेट करूँगा। Let's see, क्योंकि मेरा यहाँ पे कोई ऑफिशियल काम नहीं होता इस एक अकाउंट के ऊपर जो मेरा इस वक्त चल रहा है, तो मैं इसे एक्सेप्ट करता हूँ। एक्सेप्ट करने के बाद it will take a minute. Minute लेने के बाद यहाँ पे ये हमें कहता है इनेबल पाई स्क्रिप्ट हम कर लेते हैं। और अगर साइन इन करने का बोले, usually you need to sign in as well, but I won't do it. Let's see. अब, अ, हमारे पास ये एनाकोंडा इस तरीके से चल जाएगा। Now you have to sign up. Sign up करने के बाद सॉरी पाई स्क्रिप्ट जो है आपके पास वो चल पड़ेगा। ठीक है, so this is how you can use it. अब काफ़ी लोगों का ये क्वेश्चन है तो फिर हम टूल्स वगैरह कहाँ पे यूज़ करेंगे। अगर आप यूज़ देखें यहाँ पे टूल बॉक्स भी मौजूद है और यहाँ पे कोड भी मौजूद है। So when you will click on these two things you can write your code and you can use the tool box. क्योंकि मैं साइन इन अभी नहीं करना चाहता, मैं लेटर ऑन आने वाले लेक्चर्स के अंदर आपको बताऊंगा कैसे यूज़ करना है। और ये फार्मूला टैब के अंदर यहाँ पे आ जाएगी। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे गौर, गौर करें फार्मूला के अंदर इंसर्ट python भी है। ठीक है, सो यहाँ पे python फॉर excel के नाम से प्रॉपर आपके पास एक प्रीव्यू चल रहा है। ठीक है, you can use this one as well. और यहाँ पे इसको देख सकते हैं कि चार्ट कैसे बनाना है, बाकी चीज़ें कैसे बनानी है और python का कोड कैसे लिखना है। अब जिस भी एक यहाँ पे चेक करें, जिस भी एक सेल पे क्लिक करके यहाँ पे इंसर्ट python क्लिक करेंगे तो यहाँ पे प्रॉपर आप कोड को एंटर कर पाएंगे जो python का होता है, और वो python का कोड आपका सारे के सारा काम करेगा। So these two ways to use Python code can help you a lot, and इंशाल्लाह आने वाले दिनों के अंदर हम जब python सीख जाएंगे तो इनकी इंटीग्रेशन भी करेंगे। एक और चीज़ जो मैंने लास्ट क्लास में, लास्ट lecture में नहीं बताई वो ये थी कि कोई भी Addin अगर आपके पास आ जाती है, जैसे ये डेटा के अंदर है, होम के अंदर है, ये Addin मौजूद है, इसको मैंने रिमूव करना है ऑटो पायलट को या कोई और को, मैं राइट क्लिक करके रिमूव Addin कर सकता हूँ एंड येस पे क्लिक करके ये रिमूव हो जाएगी। अगर मैं फार्मूला पे जाऊँ तो ये मेरे पास टूल बॉक्स है, मैं यहाँ पे जाने के बाद रिमूव Addin कर सकता हूँ टूल बॉक्स के भी और कोड की भी, ठीक है। So usually this is how you can add the add-ins and remove the add-ins. यहाँ तक क्लियर हो गया तो ज़रूर लाइक कर दें अगर आपने स्ट्रीम को इसको लाइक नहीं किया और वीडियो को लाइक नहीं किया, इस lecture को लाइक नहीं किया। एंड इंशाल्लाह आने वाले लेक्चर्स के अंदर आपको और भी डिटेल में मैं सारी की सारी चीज़ें बताने वाला हूँ।